सो फ्रेंड्स, अगर आप भी मेरी तरह नमकीन बिस्किट खा के बोर हो गए हो, सो चलते हैं कुछ नया ट्राई करने के लिए। सो ये मैंने बनाई है मठरी। ये परतदार मठरी बना के मैंने तैयार की है, जो कि क्रिस्पी भी होती है, खाने में टेस्टी भी होती है। उसके लिए हम लेंगे एक कप मैदा। आप आटे से भी बना सकते हो, सेम प्रोसेस से। सो यहाँ पे मैंने डाला है इसमें आधा चम्मच काली मिर्च, आधा चम्मच डालेंगे इसमें अजवाइन और टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे इसमें नमक। नमक भी मैंने आधा चम्मच ही डाला है और दो चम्मच डालेंगे यहाँ पे तेल। ये तेल डालना इसमें बहुत ज़रूरी होता है, इसी से मठरी या नमक पारे जो भी हम बनाते हैं वो क्रिस्पी और खस्ता बनते हैं, जो खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। अब इनको अच्छे से मिक्स कर देंगे। फ्रेंड्स, ये हम घर पे आप जब भी मन करे तब बना सकते हो। मार्केट से तो हम हमेशा ही लाते हैं और मार्केट में क्या होता है, वही पुराने काले से तेल में बनाते हैं, जो कि बिल्कुल भी हमारी सेहत के लिए अच्छा नहीं होता है। सो इसलिए हम घर पे ही इसको फ्रेश तेल में बनाएंगे। अब इसमें हम पानी थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे। पानी हमें एक साथ बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, क्योंकि हमें इसका एक टाइट डो बना के रेडी करना है। सो इसका ये डो बन के रेडी हो गया है। अब इसको थोड़ी सी देर के लिए हम रेस्ट कराएंगे, लगभग 10 से 15 मिनट तक। दो चम्मच लेंगे मैदा। अब दो चम्मच ही इसमें डालेंगे तेल। अगर आप आटे से बना रहे हो तो आप आटा ले सकते हो, मैंने मैदे से बनाए हैं तो मैंने मैदा लिया है। अब इसका पेस्ट बना के तैयार करेंगे। ये देखिए काफ़ी स्मूथ पेस्ट बना है, ऐसा ही हमें चाहिए। अभी इसको भी थोड़ा हो गया है 10 से 15 मिनट और ये आटा थोड़ा सा सॉफ्ट हो गया है। अब इसके दो लोइयां बनाएंगे। अब इसको बेल के इसकी एक बड़ी सी रोटी बना के तैयार करेंगे। इसको हम पतला ही बेलेंगे। ये देखिए ये कितनी रोटी अच्छी लग रही है। जो भी इसमें हमने सामान डाला है वो कितना अच्छे से इसमें दिख रहा है। अब इसके ऊपर हम लगाएंगे पेस्ट। अच्छे से फैला देंगे, चम्मच से, हाथ से, कैसे भी आप फैला सकते हो, जिससे कि इस पे अच्छे से पेस्ट लग जाए।
अब इसको थोड़ा थोड़ा फोल्ड करेंगे। अब इसको अच्छे से फोल्ड करेंगे। बहुत ज़्यादा मोटा हमें नहीं रखना है। अभी ऐसे थोड़ा इसको पतला कर लेंगे। फ्रेंड्स, इससे पहले मैंने आटे के मटर की बना के रेसिपी डाली थी, उसको आपने बहुत प्यार दिया था, इसको भी बहुत प्यार देना क्योंकि वीडियो बनाने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। अब इसके ये साइड के कोने हम काट देंगे, ये ज़्यादा पतले हो गए हैं। अब सेम साइज के हम ऐसे लोइयाँ इसकी काटेंगे छोटी छोटी। ये देखिए, ये सेम साइज की लोइयाँ मैंने काट के तैयार कर ली हैं। अब इनको चकले पे रखेंगे या चॉपर बोर्ड, तो ऐसे इनको हल्का हल्का प्रेस कर देंगे। इससे क्या है, ये जल्दी बन जाती हैं, बहुत ज़्यादा हमें मेहनत नहीं करनी पड़ती। अब थोड़ा थोड़ा इनको बेल लेंगे पतला सा, पतली पतली पूरियाँ बना के तैयार करेंगे। ये देखिए कितनी पतली पूरी बेली है मैंने। ऐसे ही सभी पूरियाँ बेल के तैयार करेंगे। अब इसके ऊपर पेस्ट लगाएंगे। और इसको फोल्ड करेंगे। पहले एक फोल्ड करेंगे, फिर पेस्ट लगाएंगे, फिर दूसरी बार फोल्ड करेंगे। अगर आप चाहो तो इसको बेलने की ज़रूरत नहीं है, पर हल्का सा इसको बेलना पड़ेगा जिससे कि इसकी परतें बाद में खुले नहीं। ये इसको मैंने थोड़ा सा बेल लिया है। ऐसे ही एक पूरी और लेंगे, फिर से उस पर पेस्ट लगाएंगे, एक फोल्ड करेंगे, फिर पेस्ट लगाएंगे थोड़ा सा और फिर फोल्ड करेंगे और इसको थोड़ा सा प्रेस करेंगे और बेलेंगे। ऐसे ही मैंने सारे सारी mathri बना के तैयार कर ली हैं। अब इनको फोर्क से इसमें थोड़े थोड़े होल कर देंगे। ऐसे ही सभी में मैंने होल कर दिए हैं इनमें।
अब तेल गरम कर लिया है हमने। ये मीडियम ही रखना है हमें, गैस को हाई बिल्कुल नहीं करना है। ये मीडियम आंच पे ही रहेगा तो सही रहेगा। अब इससे क्या है, ये देखिए मटरी जलेगी नहीं और ना ही कच्ची रहेगी। इसको हल्का हल्का सा चेक करते रहें और चलाते रहें। अब ये गोल्डन ब्राउन हो जाएगी और इसे अब हम निकाल लेंगे। ये देखिए गोल्डन ब्राउन हो गई है। अब इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे। ये देखिए ऐसे ही सारी मठरी बना के तैयार करेंगे। Thanks for watching my video.